गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सबों का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramgarh Educare में। टेक्निकल टेक्निकल एरर या फिर नेटवर्क इशू के कारण लाइव जो है ऑफ हो जा रहा था बार बार दोस्तों, लाइव चल नहीं पा रहा था, जिसके कारण मैं रिकॉर्डेड वीडियो अपलोड दे रहा हूं आप लोगों को। Teaching aptitude का मैराथन, Teaching aptitude का मैराथन काफ़ी स्पीड में यहाँ पर क्वेश्चन को कवर करेंगे, जहाँ ज़रूरी पड़ेगा एक्सप्लेनेशन का वहाँ एक्सप्लेनेशन भी दिया जाएगा। इससे पहले हम वहाँ पर आपका अंठावन क्वेश्चन तक हो गया था, तो उसके बाद में जो है नेटवर्क एरर के कारण जो है लाइव क्लास जो है ऑफ करना पड़ा था। तो उसके का आगे का जो पार्ट है, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वो मैं रिकॉर्डेड प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा, रिविज़न कर लीजिएगा उसको भी और इसको भी। जब एक शिक्षार्थी विद्यार्थी असफल होता है तो क्या समझा जाएगा? एक विद्यार्थी असफल हो रहा है तो उसका व्यक्तिगत असफलता कहा जाएगा। अगर बहुत सारे विद्यार्थी असफल हो रहे हैं तो वहाँ पर शिक्षक असफल माना जाएगा। एक विद्यार्थी का बात हो रहा है तो उसका अपना पर्सनल यहाँ पर कारण होगा। किसी विद्यार्थी की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता, सबसे महत्वपूर्ण विशेषता विद्यार्थी की होनी चाहिए, वो होनी चाहिए आज्ञाकारिता। आगे देखेंगे, आप किसी कक्षा में पाठ पढ़ाते हैं और एक विद्यार्थी विषय से असंबद्ध एक प्रश्न पूछता है तो आप क्या करेंगे? आप देखिए, जो विषय पढ़ा रहे हैं उससे असंबद्ध सवाल पूछ रहा है आपसे, तो आप क्या करेंगे इस सिचुएशन में? अनुमति बिल्कुल देंगे, डांटना नहीं है, या फिर गैर अनुशासित समझकर दंड नहीं करना है, या फिर असंबद्ध प्रश्न पूछने की अनुमति देंगे। ऐसा आपको कुछ भी नहीं करना है। आपको सिंपल सा यहाँ ऑप्शन दिख रहा है, कक्षा के बाद प्रश्न का उत्तर देंगे। अगर नहीं आ रहा है तो हम दूसरे दिन भी दे सकते हैं। डायरेक्टली बोलेंगे कि नहीं कि मेरे को नहीं आता है या फिर मुझे ये नहीं आता आंसर, ऐसा शब्दों का प्रयोग नहीं करना है। एक प्रश्न सामान्य बारह वर्ष की आयु के बच्चे में सबसे अधिक होना चाहिए। सबसे अधिक क्या होना चाहिए साथियों? बारह वर्ष के बच्चे में सबसे अधिक क्या होना चाहिए? समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी होता है। ये यहाँ पर बारह वर्ष का जो बच्चा होता है, इसमें ये चीज़ देखने को मिलता है कि वो उसके जो समकक्षी होते हैं उनके अनुमोदन के लिए उनमें बेचैनी देखने को मिलता है। ये विशेषता है आपका। विद्यालय से विद्यार्थियों के भाग जाने का कारण, भाग जाने का कारण क्या हो सकता है? बहुत सारे कारण हो सकते हैं, बेहतर विकल्प आपको देखना है। कक्षा शिक्षण में रुचि का अभाव, ये भी कारण हो सकता है। अध्ययन में रुचि का अभाव भी हो सकता है। दंड नहीं देना, ये तो बात यहाँ बैठ नहीं रही है। सम, समस्या के प्रति शिक्षकों की निर्दयी अभिवृत्ति, ये सबसे बेहतर विकल्प हो सकता है कि अगर उनकी जो समस्या है उसके प्रति शिक्षक जो हैं उन वो निर्दयी अभिवृत्ति दिखा रहे हैं तो ये कारण हो सकता है जिससे भाग जाएंगे।
अगर यही चीज़ सही रहता तो फिर उसमें रुचि भी आता, अध्ययन में रुचि का अभाव भी नहीं होता। सो ऑप्शन डी विकल्प यहाँ होगा आपका। सीमा हर पाठ को बहुत जल्दी सीख लेती है जबकि लीना उसे सीखने में ज़्यादा समय लेती है। तो यह विकास कैसा है, ये कैसा विकास है साथियों? दोनों में क्या दिख रहा है आपको? कोई जल्दी सीख रहा है, कोई बाद में सीख रहा है, तो ये व्यक्तिगत भिन्नता का बात है। ये ऑप्शन ए यहाँ पर हो जाएगा। निम्नलिखित में से के अतिरिक्त सभी वातावरणीय कारक विकास को आकार देते हैं। वातावरणीय कारक यहाँ पर किसके अतिरिक्त? अब वातावरण कौन होता है, कौन वातावरण को प्रभावित करता है, <coughs> कैसे बालक को प्रभावित करता है, सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी हुई है। यहाँ पर आप लोग आंसर मार्क कर देंगे। देखिए यहाँ पर पौष्टिकता और गुणवत्ता, न्यूट्रिशन, ये तो बिल्कुल प्रभावित करेगा साथियों। संस्कृति भी करता है शिक्षा की गुणवत्ता। शारीरिक गठन जो है यहाँ पर वातावरणीय कारक नहीं है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। आगे देखेंगे, श्रवण ह्रास से से ग्रसित बच्चे कक्षा में किस सबसे मुख्य नैराश्य कुंठा का सामना करते हैं। अब जो श्रवण दोष है जिनका ये कुंठा का सामना करते हैं, नैराश्य का सामना करते हैं, कब कब ये ऐसा फील करते हैं, महसूस करते हैं? दूसरों के साथ संप्रेषण करने तथा सूचनाओं को बांटने में अक्षमता, बिल्कुल ये तो कोई भी कुंठित होगा ना, जिनकी समस्या है अगर वो अपने विचार सही से नहीं रख पा रहे हैं, सूचना एक दूसरे को नहीं पहुंचा पा रहे चूँकि वो श्रवण ह्रास के से ग्रसित है, तो ये कारण यहाँ पर बिल्कुल हो सकता है। <clears throat> आगे देखेंगे, डिसलेक्सिया मुख्य रूप से संबंधित है, किससे संबंधित है? ये संबंधित है दोस्तों आपका पढ़ने की समस्या, डिसलेक्सिया। प्रभावशाली विद्यार्थी अपनी क्षमताओं को तब विकसित कर पाएंगे जब, प्रभावशाली जो विद्यार्थी हैं अपनी क्षमताओं को विकसित कब कर पाएंगे साथियों, ये कब कर पाएंगे, जल्दी से आंसर मार्क कर देंगे। वे अन्य विद्यार्थियों के साथ अधिगम प्रक्रिया से जुड़ते हैं, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक अच्छी पाठ्य पुस्तक से बचती है, एक अच्छी पाठ्य पुस्तक से बचती है, क्या बचती है, क्या बचती है एक अच्छी अच्छी पाठ्य पुस्तक से साथियों? लैंगिक समानता बिल्कुल पढ़ाया जाता है, सामाजिक उत्तरदायित्व भी यहाँ पर, और लैंगिक पूर्वाग्रह, लैंगिक संवेदनशीलता। जो एक अच्छा पाठ्य पुस्तक रहेगा ना साथियों, ये हमेशा लैंगिक पूर्वाग्रह से बचेगा। लिंग के आधार पर भेदभाव कभी भी किताब में मेंशन नहीं करेगा, तो लिंग के आधार पर भेदभाव से हमेशा आपको बचना है। तो लैंगिक पूर्वाग्रह जो है अच्छा पाठ्य पुस्तक में नहीं रहेगा। लिंग समानता की हमेशा बात करेगा, सामाजिक उत्तरदायित्व की बात करेगा, लैंगिक संवेदनशीलता की बात करेगा, पूर्वाग्रह की बात नहीं करेगा कोई भी एक अच्छा टेक्स्ट बुक। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? ये सवाल हमने करवाया भी है आपको। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में चार अवस्थाएं हैं, चारों अवस्थाओं को देख लीजिएगा। एक विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेने के लिए कठिन परिश्रम करता है ताकि वह प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्ण हो सके। यह विद्यार्थी रूप से अभिप्रेरित है। अब देखिए यहाँ पर ये मेहनत कर रहा है भाई, किस तरह से ये यहाँ पर मोटिवेटेड है आपको बताना है। चलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ये आंतरिक रूप से मोटिवेट है इंटरनली। तो हम लोग आंतरिक प्रेरणा, बाह्य प्रेरणा हमने डिस्कस करा हुआ है। व्यवहार का करना, व्यवहार का करना पक्ष में आता है, किसके पक्ष में आता है? व्यवहार का करना। व्यवहार का करना आपका आता है साथियों सीखने के संज्ञानात्मक क्षेत्र के विकास में, यहाँ पर आपका सी हो जाएगा। विज्ञान एवं कला प्रदर्शनियों, संगीत एवं नृत्य प्रस्तुतियों तथा विद्यालय पत्रिका पत्रिका निकालना के लिए है, किसके लिए है यहाँ पर आपको बताना है। Question number thirty three, question number thirty three का आंसर मार्क करेंगे यहाँ पर आप सभी। यहाँ पर हो जाएगा शिक्षार्थियों को सृजनात्मक मार्ग उपलब्ध कराने में, यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। आगे देखेंगे, एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों को अनेक तरह की सामूहिक गतिविधियों में व्यस्त रखती है, जैसे समूह चर्चा, समूह परियोजनाएँ, भूमिका निर्वाह आदि। यह सीखने के किस आयाम को उजागर करता है? तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ग्रुप में सारी काम करने का अवसर मिल रहा है। अब ग्रुप में क्या होता है, कितने सारे बेनिफिट्स हैं, तो यहाँ पर करेक्ट जो आंसर हो जाएगा आपका, करेक्ट आंसर हो जाएगा सामाजिक गतिविधियों के रूप में अधिगम। ये सामाजिक गतिविधियाँ हैं सारी और वहाँ पर वो सीखने का भी अवसर मिल रहा है। आगे देखेंगे, जब एक शिक्षिका दृष्टिबाधित शिक्षार्थी को कक्षा के अन्य शिक्षार्थियों के साथ सामूहिक गतिविधियों में शामिल करती हैं तो वो देखिए एक दृष्टिबाधित बालक है, छात्र है, उसको जो अन्य छात्र हैं, जो सामान्य छात्र हैं, उनके साथ एक्टिविटी लर्निंग करवा रही है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर चलिए यहाँ पर ध्यान देंगे, कक्षा के लिए सीखने हेतु बाधाएँ उत्पन्न करें, बाधा के रूप में नहीं लेना है आपको। समावेशी शिक्षा का यहाँ पालन हो रहा है ना, समावेशी शिक्षा हमने डिस्कस करा है, सबों को एक साथ जिनकी आवश्यकताएँ हैं वो पूरा करते हुए एक साथ शिक्षा देना है। समावेशी शिक्षा का यहाँ पर ये पार्ट हो रहा है, समावेशी शिक्षा के अंतर्गत आ रहा है। एक शिक्षिका अपने शिक्षण में दृश्य श्रव्य सामग्रियों और शारीरिक गतिविधियों का प्रयोग करती है, टीएलएम का यूज करती है। तो ये क्या कर रही है, शिक्षक को आराम दे रही है, प्रभावी आकलन को सुगम बना रही है, वे शिक्षार्थियों को वैविध्य उपलब्ध करा रही है, इनमें अधिक इंद्रियों का उपयोग करके संवर्धित हो रहा है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, सोचेंगे थोड़ा सा तो यहाँ पर आप आंसर कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर जो सेंस, सेंस ऑर्गन्स हैं इनका यूज हो रहा है, टीएलएम यूज होगा तो एक्टिविटीज़ भी कर रहे हैं, तो यहाँ पर इंद्रियों का उपयोग हो रहा है और सीखने से संवर्धित कर रहा है ये, तो ये ऑप्शन डी हुआ आपका करेक्ट आंसर। कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में स्थापित शामिल चिंतन प्रक्रिया को कहा जाता है। चलिए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा नैतिक तर्कना। नैतिक तर्कना ये सवाल पूछा हुआ सवाल है। आगे देखेंगे शिक्षण का सत्तावादी स्तर। सत्तावादी का नाम से ही पता चल रहा है कि सत्तावादी मतलब क्या होता है, शिक्षक केंद्रित।
आगे देखेंगे चरित्र का विकास होता है, कैसे होता है चरित्र का विकास? चरित्र का विकास कैसे हो जाएगा आपका? इच्छा शक्ति, बर्ताव, व्यवहार, नैतिकता, ये सभी यहाँ पर हो जाएंगे। आपका करेक्ट आंसर होगा डी। निम्न में से कौन सा शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है? शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है आपको बताना है। तो शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है विभेदीकरण। विभेदीकरण ये सवाल पूछा गया सवाल है। यदि एक विद्यार्थी कक्षा में भाग लेने में संकोच करता है तो आप क्या करेंगे? कोई संकोच करता है कक्षा में भाग लेने में, कारण क्या हो सकता है? कारण हो सकता है कि वो कमज़ोर है पढ़ने में, या फिर बोलने में असमर्थ है, या कोई समस्या है। तो ऐसे छात्रों के साथ हम क्या करेंगे? उनको हम बार-बार सवाल नहीं पूछेंगे, या जब वो उत्सुक होंगे, उनका हाव भाव दिखेगा कि हाँ ये तैयार है, तभी हम उस तरह के सवाल उनको पूछेंगे। उसे प्रश्न नहीं पूछेंगे, पूछेंगे सिचुएशन के हिसाब से, ये तो गलत हो जाएगा। जिन प्रश्नों के उत्तर वह दे सकता है केवल उन्हीं प्रश्नों को पूछेंगे, या फिर उन प्रश्नों को नहीं पूछेंगे जिनके उत्तर उनके सामर्थ्य से बाहर है, जिनके कारण वह कक्षा में उपहास का पात्र बन सकता है। आगे देखें, उससे केवल तब प्रश्न पूछेंगे जब वह उनके उत्तर देने के लिए उत्साहित हो। बेहतर विकल्प डी है। हम जैसे ही क्वेश्चन पूछते हैं तो वहाँ पर क्लासरूम में हाव भाव देख के ही पता चल रहा है, उनके फिजिकल एक्टिविटीज़ को देख करके पता चल रहा है कि ये देने के लिए तैयार है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर बेहतर विकल्प माना जाएगा। आगे देखेंगे, शिक्षण, शिक्षक का बर्ताव होना चाहिए। शिक्षक का बर्ताव कैसा होना चाहिए, हमेशा कैसा होना चाहिए, ये बातें हमने डिस्कस करी है। आदर्शवादी होना चाहिए। मानव विकास कुछ विशेष सिद्धांतों पर आधारित है। निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास का सिद्धांत? मानव विकास का सिद्धांत से क्वेश्चन आंसर हमने करा है, इसका थ्योरी भी पढ़ा है दोस्तों। कौन सा मानव विकास का सिद्धांत नहीं है? अनुक्रमिता होता है, सामान्य से विशिष्ट की ओर भी होता है, निरंतरता भी होती है, प्रतिवर्ती नहीं होता यहाँ पर। आगे देखेंगे, निःशक्त बच्चों के लिए समेकित शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजित योजनाओं का उद्देश्य है कि मैं निःशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना। कैसे विद्यालयों में, कैसे विद्यालयों में ये समावेशी शिक्षा के अंतर्गत ही आएगा। समावेशी शिक्षा हमने बहुत बार डिस्कस किया है, इन सब टॉपिक से सवाल नहीं छूटने चाहिए। तो जो रेगुलर विद्यालय हैं उन्हीं विद्यालयों में जो निःशक्त बालक हैं इनको लाना है, इनकी जो आवश्यकताएं हैं इनको पूरा करते हुए जो सामान्य बालक हैं या नियमित विद्यालय हैं उन्हीं के साथ में एक साथ समायोजित करके एजुकेशन देना है। इसी को समायु-, समावेशी शिक्षा या समीकित, समेकित शिक्षा कहते हैं। यहाँ पर डी हो जाएगा आप सभी का करेक्ट आंसर। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सीखने के विषय में नहीं है? सीखने के विषय में नहीं है। सीखना उस वातावरण में प्रभावी होता है जो संवेगात्मक रूप से सकारात्मक हो और शिक्षार्थियों को संतुष्ट करने वाला हो। ये तो बात बिल्कुल यहाँ पर, अ, बात सही है, सही बात है ये।
आगे देखिए, सीखने में, ये सीखने के किसी भी चरण पर सीखना संज्ञानात्मक कार्यों को प्रभावित करता है भाई। बच्चों द्वारा की गई त्रुटियाँ यह संकेत करती है कि किसी तरह का सीखना सीखना नहीं हुआ। अब त्रुटि करेगा तभी तो सीखेगा। एक हमारा सिद्धांत भी है ट्रायल एंड एरर मेथड, हम गलतियाँ करके सीखते हैं, तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा आपका, ऑप्शन ए वाला हो जाएगा करेक्ट आंसर। मूल्यांकन का कौन सा मुख्य उद्देश्य होना चाहिए? जो एवोल्यूशन करते हैं हम छात्रों का, इसका मुख्य उद्देश्य होना चाहिए, क्या होना चाहिए? वो होना चाहिए साथियों सीखने में होने वाली कमियां का निदान और उपचार। ये बेहतर विकल्प माना जाएगा कि सीखने में कहाँ कमी हो रहा है, कहाँ निदान करना है, उपचार करना है, ये सारी चीज़ें एवोल्यूशन का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए, जिससे बालक का विकास हो सके। शिक्षार्थी को पहले जो सीख चुके हैं उसकी पुनरावृत्ति और प्रत्यास्मरण में शिक्षार्थियों की मदद करना महत्वपूर्ण है। अब देखिए, जो पहले सीख चुके हैं उनका पुनरावृत्ति करना है और प्रत्यास्मरण करना है, फिर से रिवाइज करना है, रिवीजन करना है, मेमोराइज करना है, तो महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है साथियों, महत्वपूर्ण क्यों है? ऑप्शंस को आप देखें, यहाँ पर नई जानकारी को पूर्व जानकारी से जोड़ना सीखने को समृद्ध बनाता है। बिल्कुल, अगर हम पहले की जानकारियाँ हैं, प्रीवियस नॉलेज नई जानकारियों से जोड़ करके पढ़ाते हैं तो सीखने को ये समृद्ध बिल्कुल बनाता है। यही आपका यहाँ पर हो जाएगा करेक्ट आंसर। आगे देखेंगे, सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण। सबसे गहन और जटिल समाजीकरण, समाजीकरण क्या होता है? समाज, परिवार, स्कूल, सोसाइटी, जो भी वातावरण है हमारा, वहाँ से जो भी चीज़ें हम लोग अडॉप्ट करके अपने आप पर लागू करते हैं और सिचुएशन के हिसाब से फिट होते हैं, जैसे भाषा, संस्कृति, खान पान, पहनावा, सारी चीज़ें अडॉप्ट करते हैं, रूल रेगुलेशन, तो ये समाजीकरण है। तो सबसे गहन और जटिल कहाँ पर होता है? गहन और जटिल सबसे ज़्यादा होता है किशोरावस्था के दौरान, एडोलसेंस पीरियड में। अनुवांशिकता को सामाजिक संरचना माना जाता है। सामाजिक संरचना माना जाएगा यहाँ पर अनुवांशिकता को किस रूप से? स्थिर रूप से, क्योंकि ये स्थिर होता है। अनुवांशिकता का जो गुण लक्षण है ये एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी स्थानांतरित होते हैं स्थिर रूप से, तो यहाँ पर सी माना जाता है सामाजिक संरचना के आधार पर। पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जन्म से लगभग दो वर्ष की आयु के दौरान बच्चा सबसे बेहतर सीखता है। तो बच्चा सबसे बेहतर सीखता है साथियों, और निष्क्रिय शब्दों को समझने के द्वारा नहीं, ऐसे तो नहीं सीखेगा, अमूर्त तरीके से नहीं, इंद्रियों के प्रयोग से वो सीखता है, सेंसरी। अगर दो वर्ष का बालक है, अगर गर्म पानी रखा हुआ है, गर्म पानी उसको नहीं पता है कि ये क्या है, लेकिन जब वो जैसे ही हाथ डालेगा तो वहाँ वो जलेगा हाथ, तो वहाँ से तुरंत हटा लेगा, तो वो उसको समझ में आ जाता है कि ये गर्म है, यहाँ पर आगे से हाथ नहीं डालना है। तो वहाँ पर सेंस ऑर्गन्स का वो यूज़ करे, क्योंकि वो बाह्य जगत से उतना कांटेक्ट नहीं कर पाया उस एज में, तो जो अनुभव कर रहा है अपने सेंस ऑर्गन से वही सीखता है। वो कौन सा समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता है? समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता है। यहाँ पर देखेंगे आप लोग जल्दी से, नियम कैसे काम करता है इसे स्पष्ट करने हेतु उदाहरण उपलब्ध कराने के लिए विद्यार्थियों को पढ़ाना, समानता और अंतर, ये तो सही बात है, ये समझ के लिए शिक्षण ये प्रदर्शित कर रहा है। समानता और अंतर देखने और सादृश्यता स्थापित करने के लिए विद्यार्थियों की सहायता करना, सहायता हमेशा करना है, ये तो सही बात है। प्रदर्शित नहीं करता है पूछा है, विद्यार्थियों को एकाकी तथ्यों और प्रतिक्रियाओं को याद करने के योग्य बनाना, याद करने पे बल नहीं देना है और एकाकी तथ्यों पर बल नहीं देना है। ऑप्शन सी होगा यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर। सीखने का वह सिद्धांत जो पूर्ण रूप से और केवल अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित है, किस सिद्धांत के समृद्ध है ये? तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर 52, आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी, व्यवहारवादी सिद्धांत के आधार पर है, ये व्यवहार से संबंधित है। एक शिक्षिका अपनी कक्षा के प्रभावशाली बच्चों की योग्यताओं की उपलब्धि चाहती है, अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए उसे निम्नलिखित में से क्या नहीं करना चाहिए? तो क्या नहीं करना चाहिए दोस्तों, ध्यान से देखेंगे प्रश्न को, क्या नहीं करना चाहिए, क्या करना चाहिए। आपको एक शिक्षक के रूप में सोचना है, आधे से ज़्यादा क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे। यहाँ पर देखेंगे, तनाव को नियंत्रित करने सिखाना, विशेष ध्यान के लिए उन्हें उनके समकक्षियों से अलग करना। तो देखिए, तनाव को नियंत्रित करने के लिए सिखाना ये तो बहुत अच्छी बात है। उनके समकक्षियों से अलग करना, समकक्षियों से अलग क्यों करेंगे, ये तो गलत तरीका है। तो यहाँ पर क्या नहीं करना चाहिए वही पूछा है, तो बी वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर बिल्कुल नहीं करना चाहिए। सृजनात्मकता को आप समृद्ध करने के लिए चुनौती दें जिससे क्रिएटिविटी विकसित होगा। गैर शैक्षणिक गतिविधियों में आनंद लेना ये भी सिखाना है, ये बी वाला काम बिल्कुल नहीं सिखाना है आपको। आगे देखेंगे, छोटे शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पठन कठिनाइयों का नहीं है? पठन कठिनाइयों का नहीं है, पठन कठिनाइयों का नहीं है, पठन गति और प्रवाह में कठिनाई। आगे देखेंगे यहाँ पर मनोचित्रण का संदर्भ है। मनोचित्रण का संदर्भ होता है साथियों आपका मन के प्रकार्य का अन्वेषण से। आगे देखेंगे प्रभावशाली होने का संकेत निम्न में से क्या नहीं है, क्या नहीं है, ध्यान से देखेंगे और आंसर मार्क कर देंगे यहाँ पर। दूसरे के साथ लड़ना, दूसरे के साथ लड़ना ये प्रतिभा होने, प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। आगे देखेंगे यहाँ पर एक विद्यार्थी अपने समकक्ष व्यक्ति, व्यक्तियों के समूह के प्रति आक्रामक व्यवहार करता है और विद्यालय में मानदंडों को नहीं मानता। इस विद्यार्थी को में सहायता की आवश्यकता है, किसमें सहायता की आवश्यकता है, यहाँ पर ध्यान से देख लेंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर 57 को। 57 को देखेंगे, यहाँ पर हो जाएगा आपका भावनात्मक क्षेत्र, भावात्मक क्षेत्र में सहायता की आवश्यकता है उसको। आगे देखेंगे, शिक्षकों को यह सलाह दी जाती है कि वे अपने शिक्षार्थियों को सामूहिक गतिविधियों में शामिल करें क्योंकि सीखने को सुगम बनाने के अतिरिक्त ये में भी सहायता करती है। तो किसमें सहायता करती है? सामाजिकरण में भी सहायता करती है। ग्रुप में अगर सीख रहे हैं तो आक्रामकता, दुश्चिंता ये सब नहीं होता है, समाजीकरण सोशलाइजेशन होता है। समावेशी शिक्षा उस विद्यालयी शिक्षा व्यवस्था की ओर संकेत करती है। किस ओर संकेत करती है समावेशी शिक्षा से एक प्रश्न रहेगा भाई साहब, ये मैं शुरू से ही कह रहा हूँ।
तो यहाँ पर क्या होता है समावेशी शिक्षा में विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को विशिष्ट नहीं, उनके लिए अलग सेपरेट विद्यालय नहीं, एक ही विद्यालय में लेके आना है जो उनकी शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, भाषिक एवं अन्य विभिन्न योग्यताओं, स्थितियों को ध्यान में रखे बगैर सभी बच्चों को सभी बच्चों को क्या किया जाता है यहाँ पर <clears throat> सभी बच्चों को शामिल किया जाता है, ध्यान में रखा जाता है और शामिल किया जाता है। ऑप्शन डी होगा यहाँ पर। सभी निर्योग नहीं, अगर बहुत ज़्यादा डिसेबिलिटी है, एकदम से बहुत ज़्यादा अपंगता है तो उनके लिए सेपरेट विद्यालय चाहिए। तो यहाँ पर डी आपका होगा करेक्ट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य रूप से आनुवंशिक संबंधित कारक है? अब आनुवंशिकता से संबंधित यहाँ पर कौन सा है आपका? आंखों का रंग बिल्कुल हो सकता है ये जेनेटिक पे, सामाजिक गतिविधि ये तो आनुवंशिकता से संबंधित नहीं है, तो पहला वाला आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। शिक्षकों को अपने विद्यार्थियों की त्रुटियों का अध्ययन करना चाहिए क्योंकि वे प्रायः, देखिए त्रुटियों का अध्ययन करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, तभी तो आप उनका उपचार करेंगे, सुधार करेंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आवश्यक उपचारात्मक युक्तियों की ओर संकेत करता है कि आप उपचार करेंगे तभी तो आप उनका गलतियों को जान रहे हैं, समझने का प्रयास करें। बुनियादी स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना बेहतर है। देखिए बुनियादी स्तर पर, प्राइमरी लेवल पर हमेशा कहा जाता है मातृभाषा में एजुकेशन देना चाहिए। क्यों? क्योंकि इनको प्राकृतिक वातावरण में सीखने का अवसर मिलता है, सीखते भी हैं, तो बेहतर विकल्प यहाँ पर डी होगा। आत्मविकास तो बढ़ेगा ही, सरल वही बनाएगा, ये सारे भी ऑप्शन सही हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा सही ऑप्शन डी को यहाँ माना जाएगा। श्यामपट्ट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है? जब भी आप ब्लैक बोर्ड राइटिंग करें तो क्या सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, इस बात का आपको ध्यान देना है। लेखन में आपका स्पष्टता होना चाहिए, जो लास्ट बेंच बैठे हुए हैं उनको क्लियर विजिबल होना चाहिए। आपकी कक्षा में एक छात्र देर से आता है, आप क्या करेंगे? देर से आता है तो क्या करेंगे साथियों? कारण सीधा बात है कि क्यों ऐसा हरकत कर रहा है, कारण जानने का प्रयास करेंगे। कक्षा तीन की शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को पाठ्यपुस्तक से इतर भिन्न भिन्न प्रकार के बाल साहित्य पढ़ने के लिए प्रोत्साहित करती है, क्योंकि वह चाहती है कि बच्चे, वह क्या चाहती है, इसका उद्देश्य क्या है ऐसा करवाने के पीछे, तो इसके पीछे क्या उद्देश्य है दोस्तों? बाल साहित्यों के नाम जान सके, ये तो छोटा मोटा उद्देश्य होगा, अपनी पठन क्षमता बढ़ा सके, ये आपका यहाँ पर मुख्य उद्देश्य होगा। उच्च प्राथमिक स्तर पर व्याकरणिक पक्षों, शब्दों की बारीकियों के आकलन के संदर्भ में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। सबसे अधिक महत्वपूर्ण यहाँ पर है साथियों आपका परिभाषा को नहीं जानना भाई, शब्दकोशीय शब्द ये भी नहीं होगा, संदर्भ में व्याकरण को समझना, ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। आगे देखेंगे, आपने आपने अपने विद्यार्थियों को एक प्रश्न दिया है, घर से विद्यालय आने तक आपने रास्ते में जो जो चीज़ें देखते हैं उन्हें लिखें। आपकी कक्षा में एक शिक्षार्थी दृष्टिबाधित है तो आप उसको क्या करेंगे? आपने प्रश्न दिया है और एक बालक जो है दृष्टिबाधित है तो उसके साथ आप क्या करेंगे? उसे इस प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए मना करेंगे, स्वयं प्रश्न का उत्तर लिख देंगी, उसे कहेंगी कि अपने सहपाठी से पूछकर लिख लो। प्रश्न में उस बच्चे की आवश्यकता के अनुसार परिवर्तन करेंगी। बिल्कुल ये बेहतर विकल्प है कि उसकी जो आवश्यकताएँ हैं उनके अनुसार हम उनके प्रश्न में परिवर्तन करें। ऑप्शन डी होगा यहाँ पर। विकास का अनिवार्य लक्षण यह है। विकास का अनिवार्य लक्षण क्या है साथियों? विकास सतत होता है, नैतिक भी होता है, सही बात है। विकास की भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति करें, व्यक्ति की भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति करें, तो ये तो महत्वपूर्ण नहीं होगा। और विकास मूलतः मूल्य पारंपरिक है, मूल्य पारंपरिक है, ये भी नहीं कह सकते। ऑप्शन ए यहाँ पर ज़्यादा आपका परफेक्ट है। कविता शिक्षण में मौन पठन वर्जित है। कविता जब भी पढ़ते हैं तो मौन पठन नहीं करना है, चुपचाप मन ही मन नहीं पढ़ना है, वर्जित माना जाता है। क्यों माना जाता है? इससे रसानुभूति में व्यवधान होता है। रस जो होता है वो कविता का नहीं होता है, इसमें रसानुभूति नहीं कर पाते हैं, तो ये होगा आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर। प्राथमिक स्तर पर व्याकरण शिक्षण की सर्वोत्तम विधि। व्याकरण शिक्षण की सर्वोत्तम विधि ये है आगमन विधि। सबसे बेस्ट मेथड यही है कि पहले हम आगमन विधि में एग्जाम्पल प्रस्तुत करें, एग्जाम्पल सेट करें, फिर बाद में हम उनको नियम बताएँ, मेथड्स, रूल, रेगुलेशन, सिद्धांत बताएँ। तो ये आगमन विधि होता है। निगमन विधि में पहले नियम बताया जाता है। आगे देखेंगे, देखिए इस तरह का मजबूरी हो गया है, सिचुएशन हो गया है कि आ, <clears throat> मेरे को बार बार रिकॉर्डेड वीडियो देना पड़ रहा है, क्योंकि मैं आ, हर बार लाइव ही आता हूँ, जितने भी क्लासेस होते हैं सारे लाइव होते हैं, लेकिन ऐसा सिचुएशन क्रिएट हो जा रहा है कि मेरे को रिकॉर्ड करके आपको देना पड़ रहा है, मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है। सो फिर भी जितना पॉसिबल है मैं देने की कोशिश कर रहा हूँ, आप लोग मैनेज कीजिएगा। चलिए यहाँ पर देखेंगे, एक शिक्षक भारत के विभाजन पर प्राथमिक स्रोतों पर आधारित एक कार्य योजना करवाना चाहता है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्रोत है? तो प्राथमिक स्रोत यहाँ पर कौन सा माना जाएगा? ध्यान से सोचेंगे, सोचना है आपको। भारत के विभाजन पर प्राथमिक स्रोतों पर आधारित कार्य योजना, मौखिक इतिहास, समाचार पत्रों का पुरालेखकार, ये तो प्राथमिक स्रोत नहीं होगा। प्राथमिक स्रोत मौखिक इतिहास, ये तो प्राथमिक स्रोत हो सकता है। और समाचार पत्रों का पुरालेखागार, इससे भी कर सकते हैं आत्मकथाओं के द्वारा। उपन्यास बिल्कुल भी नहीं होगा, उपन्यास बिल्कुल यहाँ पर अलग है। सी ऑप्शन होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। उच्च प्राथमिक स्तर पर निम्नलिखित में से किस विषय को सामाजिक विज्ञान में सम्मिलित नहीं किया गया है? सामाजिक विज्ञान में सम्मिलित नहीं किया गया है किसको? किसको नहीं किया गया यहाँ पर? मनोविज्ञान आपका विज्ञान का है ये, बाकी सब सा, सामाजिक ज्ञान के हैं। आगे देख लेंगे, जब विभिन्न संदर्भों में रहने वाले दो व्यक्तियों की स्थिति पर कोई वर्णन दिया जाता है तब सामाजिक विज्ञान के शिक्षक को अपने शिक्षार्थियों को प्रोत्साहित करने के प्रयास करना चाहिए जिससे कि वे जिससे कि वे देखिए कितना शानदार सवाल है। देखिए सोचेंगे आप थोड़ा सा, उसका वर्णन के पात्रों के बारे में मूल्यपरक निर्णय कर सके। ऑप्शन ए ही होगा यहाँ पर बेहतर विकल्प। जाति धर्म से संबंधित नहीं है, वो तो आपको भेदभाव करना ही नहीं है। उच्च प्राथमिक स्तर पर निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सामाजिक विज्ञान का सही वर्णन करता है? सामाजिक वर्णन में क्या होता है आप सभी को पता है, जितने भी स्टूडेंट हैं। सामाजिक वर्ण सामाजिक विज्ञान में क्या होता है साथियों, यह विवेचनात्मक सोच और कल्पन कल्पनाशीलता को प्रेरित करता है। ये वैज्ञानिक है, वैज्ञानिक कम वैज्ञानिक नहीं बोल सकते, कोई भी सब्जेक्ट को हम कम वैज्ञानिक नहीं बोल सकते, सभी सब्जेक्ट में वैज्ञानिकता है। तो यहाँ पर <clears throat> ऑप्शन बी होगा आपका। वास्तविक जीवन और रोजगार दिलाने के लिए ये तो ज़्यादा उपयोगी नहीं है, ये होगा आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर। आगे देखेंगे, सामाजिक समानता के सिद्धांतों को सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा मानव मूल्य मूल्य सर्वाधिक महत्वपूर्ण होगा? सर्वाधिक महत्वपूर्ण कौन सा होगा साथियों? यहाँ पर आपका परस्पर आदत, ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। एक शिक्षक चाहता है कि उसके विद्यार्थी नगर निगम को उपलब्ध धनराशि को के स्रोतों का पता लगाए, निम्नलिखित में से कौन सी विधि सबसे अधिक विश्वसनीय और उपयुक्त होगी? तो कौन सा विधि सबसे उपयोगी और विश्वसनीय होगा यहाँ पर? काउंस, काउंसलरों के साथ में भेंट वार्ता लाएँ, तो ये ज़्यादा यहाँ पर बेहतर होगा, ना कि आप घर बैठे वेबसाइट पे करें, ये डायरेक्ट आप जा कर के कर सकते हैं यहाँ पर, ये बेहतर होगा। निम्नलिखित में से किस विषय सामग्री को पाई आरेख के द्वारा सबसे अधिक अच्छी तरह प्रदर्शित किया जा सकता है? तो जलाशयों का विवरण, इसको हम यहाँ पर प्रदर्शित कर सकते हैं। आगे देखेंगे, कक्षा छः के स्तर पर पृथ्वी का परिक्रमण पढ़ाने के लिए सबसे उपयुक्त अधिगम सहायक सामग्री क्या होगी? अब यहाँ टीएलएम का बात हो रहा है, टीएलएम का बात हो रहा है तो इसके लिए क्या होगा, पृथ्वी का परिक्रमण पढ़ाना है तो ग्लोब ही तो चाहिए, सबसे बेहतर होगा। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार अधिगम अपने स्वभाव में और कैसा है? तो अधिगम कैसा है साथियों? अधिगम कैसा होता है आपका? सक्रिय होता है और ये सामाजिक होता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आप सभी का हो जाएगा करेक्ट आंसर। विद्यार्थियों को स्वतंत्र रूप से चिंतन करने तथा प्रभावी शिक्षार्थी बनने में सक्षम बनाने हेतु शिक्षक के लिए यह महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण क्या है शिक्षक के लिए? शिक्षार्थियों को वह सिखाने की किस प्रकार से अपने अधिगम का अनुवीक्षण करें, ये बेहतर विकल्प यहाँ पर होगा। बाकी के जो विकल्प हैं ये आपके स्वतंत्र चिंतन प्रभावी शिक्षार्थी बनाने के लिए महत्वपूर्ण तो है, लेकिन कम महत्वपूर्ण है। यदि कोई शिक्षिका चाहे कि उसके विद्यार्थी समस्या समाधान कौशल प्राप्त कर लें तो विद्यार्थियों को कैसे क्रियाकलाप में लगाना चाहिए, कैसे क्रियाकलाप में लगाएंगे कि उनमें समस्या समाधान का जो स्किल है वो डेवलप हो सके। तो प्रत्याश में रटने पर बल नहीं देना है, सरलीकृत करना है, इसमें तो कुछ नहीं होगा। पूछना, तर्क करना, निर्णय निर्णय कर लेना, ये होगा समस्या समाधान में आपका। कक्षा तक पहुंचने वाले बच्चों की भोली अवधारणाओं को जानना, भोली अवधारणाओं को जानना, उनका अवधारणा भोली रहता है, तो ये क्या है, शिक्षक के लिए अपने शिक्षण को अधिक सार्थक बनाने की योजना में सहायक करेगा। आप उनके जो कॉन्सेप्ट है, उनके दिमाग में जो बना हुआ कॉन्सेप्ट है, बचकानी हरकतें जो हैं, तो उनको जानेंगे तो आपका जो टीचिंग है वो और बेहतर होगा। आप जो प्लानिंग करेंगे उनके अनुरूप प्लानिंग करेंगे। कक्षा में प्रतिभाग न करने वाले विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने हेतु शिक्षक को, अब कक्षा में कुछ स्टूडेंट जो हैं आ नहीं रहे हैं, प्रतिभागी नहीं कर रहे हैं, तो उनके साथ क्या करेंगे, हेतु शिक्षक को क्या करना है, नेत्र संपर्क करना चाहिए। ये यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर है, आई कांटेक्ट। विद्यार्थियों में निम्न उपलब्धि का सबसे प्रमुख कारण, आई कांटेक्ट करेंगे ना तो उनको लगेगा कि टीचर का नज़र हमारे पर भी है, मतलब हमें भी ध्यान दिया जा रहा है। चलिए यहाँ पर देखेंगे विद्यार्थियों की निम्न उपलब्धि का सबसे प्रमुख कारण, तो सबसे प्रमुख कारण है निम्न उपलब्धि। कम अगर उपलब्धि प्राप्त कर रहे हैं तो क्या होगा, निम्न बुद्धि लब्धि कोई ज़रूरी नहीं है। असुरक्षा और चिंता की भावना अगर उनमें है तो उनका जो उपलब्धि होगा वो उपलब्धि भी कम होगा, निम्न होगा। बच्चे सबसे अधिक सीखते हैं जब वे सबसे अधिक सीखते हैं जब वे जब वे किसी वयस्क द्वारा समर्थित छोटे समूह में सीखते हैं। तो ऑप्शन डी होगा यहाँ पर आपका बेहतर विकल्प। व्यक्तित्व सीखने योग्य व्यवहारों का आदर्श संग्रह है, कथन किनका है, ये कथन याद रखिएगा आप लोग, स्किनर का ये कथन है। आगे देखेंगे, छात्रों के भाषागत विकास में सबसे अधिक प्रभाव डालने वाला भाज्य है सामाजिक परिस्थिति। यह कथन से संबंधित है आपका वाइगोत्स्की का। वाइगोत्स्की का सिद्धांत में हम लोग मेंशन किए थे कि जो सामाजिक परिस्थिति, सांस्कृतिक परिस्थिति है, ये भाषा विकास और संगे संवेगात्मक विकास में प्रभाव डालती है। तो वाइगोत्स्की को याद रखिएगा और जीन पियाजे को भी। पेशी संबंधित विकास के लिए सबसे उचित कार्यकलाप कौन सा है? कार्यकलाप क्रियाकलाप कौन सा है दोस्तों? पेशी संबंधी, तो पेशी संबंधी क्या होगा? बॉल फेंकना, ये पेशियों से संबंधित है।
प्रतिभाशाली शिक्षार्थी है। प्रतिभाशाली शिक्षार्थी किसको मानते हैं हम लोग? जो अपसारी चिंतन रखता है, इसको प्रतिभाशाली हम लोग मानते हैं। उदाहरण द्वारा सामान्यीकरण तक पहुँचने वाले विधि है। तो उदाहरण के द्वारा हम लोग पहुँचते हैं तो कौन सा विधि होता है? ये आगमन विधि हमने डिस्कस करा हुआ है। मूल रूप से अध्यापक के व्यावसायिक चरित्र का उल्लेख है। व्यावसायिक चरित्र का उल्लेख किसमें होता है यहाँ पर मूल रूप से साथियों? व्यावसायिक नीति शास्त्र के द्वारा। एक आदर्श अध्यापक को एकाग्रित होना चाहिए, आदर्श शिक्षक को एकाग्रित होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए। शिक्षण विधि पर, सिखाने के विषय पर, छात्र और उनके व्यवहार पर, सभी पर हो जाएगा यहाँ पर। निम्न में से कौन सा विस्मृति का कारण नहीं है? विस्मृति का कारण नहीं है कौन सा? स्मरण करने की इच्छा, स्मरण करने की इच्छा जो है यहाँ पर विस्मृति नहीं है, कारण नहीं है। बाकी सभी कारण हैं, सभी दोष या कमियां से संबंधित हैं। वह विज्ञान जो संख्यात्मक पद्धति को एकत्र करके करने, विभाजित करने, प्रस्तुत करने, तुलना करने, व्याख्या करने की विधि से संबंधित है। तो ये किससे संबंधित है, किसमें हम ये सारे कार्य करते हैं? सांख्यिकी में करते हैं ना साथियों। आगे देखेंगे, पिछड़े बच्चों के लिए शैक्षिक लब्धि की अवधारणा किसने दी है? शैक्षिक लब्धि की अवधारणा पिछड़े बच्चों के लिए दी है सिरिल बर्ट ने। ऑप्शन डी होगा यहाँ पर। निम्न में से कौन सा एक उत्तम परीक्षण की विशेषताओं से भिन्न है? उत्तम परीक्षण की विशेषताओं से भिन्न है यहाँ पर अभिक्षमता। अभिक्षमता <clears throat> बिल्कुल यहाँ पर परीक्षण का पार्ट नहीं है, ये तो आपका व्यक्तिगत मामला है। तो परीक्षण से संबंधित विश्वसनीयता, वैधता, वस्तुनिष्ठा ये हमने पहले भी जाना है। निम्न में से कौन सा बुद्धि का सिद्धांत नहीं है? बुद्धि का सिद्धांत, बुद्धि का सिद्धांत जो है टेबल आपको दिया गया है, चलिए यहाँ पर देख लें। प्रत्यागमन का सिद्धांत बुद्धि का सिद्धांत से संबंधित नहीं है। निम्न में से कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है यहाँ पर आपका लार ग्रंथि जो है अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है, बाकी सभी हैं। मैकडूल के अनुसार प्रत्येक मूल प्रवृत्ति से संबंध होता है। मूल प्रवृत्ति से संबंधित कौन सा है यहाँ पर आपको बताना है। 59 का, 59 का यहाँ पर हो जाएगा बी आपका संवेग, ये मूल प्रवृत्ति से संबंधित है। पूर्व अधिगम अनुभव के आधार पर संवेदना को अर्थ प्रदान करना कहलाता है, ये कहलाता है आपका दोस्तों प्रत्या-, प्रत्यक्ष ज्ञान। पाँच वर्ष के मोहन की मानसिक आयु आठ वर्ष है, उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी? आईक्यू निकालना है आपको, आईक्यू का फॉर्मूला पता है, इसको निकाल करके आप लोग आंसर मार्क कर दीजिएगा।
रोसार्ट इंक ब्लॉक ब्लॉट टेस्ट का प्रयोग निम्न में से किसके मापन से ए, मापन हेतु किया जाता है? किसके मापन हेतु किया जाता है? व्यक्तित्व, व्यक्तित्व के लिए ये है मापन। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का अर्थ क्या होता है साथियों? सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का अर्थ होता है योग्यताओं, व्यक्तित्व तथा कौशल आदि के व्यापक क्षेत्र में अधिगम को अभिलिखित करने हेतु आकलन। तो ऑप्शन बी यहाँ पर होगा आपका करेक्ट आंसर। आगे देख लेंगे बच्चों की दूरगामी उपलब्धि में वृद्धि करने का सबसे सुनिश्चित तरीका। सबसे सुनिश्चित तरीका क्या होता है आपका? वयस्कों द्वारा संवेगात्मक सहयोग। बुद्धि परीक्षण विश्वसनीय प्राप्तांक देते हैं जब, प्राप्तांक देते हैं जब, कब देते हैं? ये देते हैं आपके परीक्षण की वैधता उच्च हो तब। आगे देखिए कक्षा कक्ष में गतिविधियां कक्षा में विद्यार्थियों के विशिष्ट योग्यताओं के अनुरूप होनी चाहिए। जो भी गतिविधियां हो उनकी योग्यताओं के अनुरूप बिल्कुल होना चाहिए। इसका उत्तरदायित्व किसका होगा? उत्तरदायित्व कक्षा अध्यापक क्लास टीचर पर कि वह पाठ्यचर्या को उसी अनुसार परिवर्तित करे जैसा वह विद्यार्थियों के लिए उपयुक्त समझता है। तो ये ऑप्शन ए ही होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। विद्यालयी बच्चों में निम्न अभिप्रेरणा इनके कारण होती है। अभिप्रेरणा किनके कारण होती है? अध्यापक की निम्न संप्रेषण क्षमता। निम्न अभिप्रेरणा, निम्न मतलब क्या होगा? कम। कम मोटिवेट कब होंगे? जब अध्यापक निम्न संप्रेषण क्षमता है, मोटिवेट ही नहीं कर पा रहा है शिक्षक, तो उसका कारण ये हो सकता है यहाँ पर। आगे देखेंगे, सभी अधिगमकर्ताओं के लिए विद्यालयी अनुभव का सबसे प्रमुख पक्ष है। सबसे प्रमुख पक्ष है यहाँ पर समाज में दूसरों के साथ अनुशासित रहना सीखना। आगे देख लेंगे अच्छा शिक्षण है। अच्छा शिक्षण किसको माना जाएगा? अच्छा शिक्षण माना जाएगा अधिगम संसाधनों को व्यवस्थित करना तथा विद्यार्थियों को अपनी गति के से कार्य करने हेतु स्वतंत्रता देना। तो ऑप्शन ए होगा यहाँ पर अच्छा शिक्षण। <clears throat> आगे देखेंगे कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों का अधिगम परिलक्षण है। परिलक्षण है साथियों अभिरुचि और प्रेरणा का, अभिप्रेरणा, ऑप्शन डी यहाँ पर बेहतर विकल्प होगा। इस तरह से रिकॉर्ड करके जल्दीबाजी में देना पड़ा क्योंकि लाइव जो था, लाइव क्लास, अ, कट हो गया था, ऑफ हो गया था। बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। एग्ज़ाम के बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कितने प्रॉब्लम्स के साथ में आपको वीडियो प्रोवाइड कर पा रहा हूँ। लाइव कभी आ रहा हूँ कभी नहीं आ रहा हूँ, आता हूँ तो तुरंत उधर बुला लिया जाता है। आप लोग थोड़ा सिचुएशन समझ ही रहे होंगे। बाकी आप लोग ज़ोरदार तैयारी करते रहिए और मिलते हैं अगले वीडियो में या फिर अब लाइव सेशन में। धन्यवाद, जोहार।